दोस्तों रिसेंटली agni 5 missile के नए वेरिएंट का टेस्ट किया गया है, जिसमें इसकी रेंज अब 7000 किलोमीटर से ज़्यादा की जा चुकी है। पहले इस मिसाइल की रेंज 5000 किलोमीटर की थी। डीआरडीओ ने इस मिसाइल की रेंज बढ़ाने के लिए इसमें कंपोजिट मटेरियल का इस्तेमाल किया है और इस मिसाइल का वज़न 20 परसेंट कम किया गया है, जिससे ये और ज़्यादा दूरी तक मार कर सकती है। चाइना हमेशा कहता आ रहा है कि Agni 5 की रेंज आठ किलोमीटर की है और भारत इसकी रेंज कम बताता है, लेकिन अब Agni 5 की रेंज सात किलोमीटर की हो चुकी है तो चाइना के हिसाब से इसकी रेंज दस हज़ार किलोमीटर की होनी चाहिए। लेकिन हम भारत की ही माने तो इसकी रेंज 7000 से 8000 किलोमीटर की है और Agni 5 भारत की सबसे ज़्यादा रेंज रखने वाली M I R V capable intercontinental ballistic missile है। इसे स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड द्वारा यूज़ किया जाता है। ये थ्री स्टेज की सॉलिड फ्यूल से चलने वाली मिसाइल है और ये 2500 केजी के स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर वेपन्स को कैरी कर सकती है। Agni 5 को एक ट्रक द्वारा ले जाया जाता है और एक कैनिस्टर के माध्यम से लॉन्च किया जाता है। ये मिसाइल अपने टर्मिनल फ़ेज़ में चौबीस मैक की हाइपरसोनिक स्पीड तक पहुँच जाती है। दोस्तों डीआरडीओ भारत की ही नहीं, बल्कि दुनिया की सबसे खतरनाक मिसाइलों में से एक Agni 6 को डेवलप कर रहा है, जिसका आने वाले तीन सालों में यानी 2025 तक टेस्ट किया जाने वाला है। Agni 6 missile को सीक्रेटली डेवलप किया जा रहा है और इसमें लगने वाले कई क्रिटिकल टेक्नोलॉजीज को भारत ने पहले से ही डेवलप कर लिया है। वहीं इनमें से कई टेक्नोलॉजीज पार्सली डेमोन्स्ट्रेट भी की जा चुकी है। Agni 6 missile को लेकर सबसे पहले 2013 में तत्कालीन डीआरडीओ चीफ की तरफ़ से कहा गया था कि Agni 5 के बाद Agni 6 missile को भी डेवलप किया जाएगा और ढाई सालों के अंदर भारत दस हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा रेंज रखने वाली मिसाइल को हासिल कर लेगा। लेकिन तब से लेकर अब तक Agni 6 missile के प्रोजेक्ट को कई जियोपॉलिटिकल कारणों की वजह से डिले किया गया है और अब उम्मीद है कि भारत 2025 तक Agni 6 missile का टेस्ट करने वाला है। Agni 6 missile भारत की सबसे ज़्यादा रेंज रखने वाली इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है, जिसकी रेंज दस हज़ार से बारह हज़ार किलोमीटर की है। ये missile multiple independently targetable re entry vehicle M I R V capable है, यानी एक साथ कई न्यूक्लियर वेपन्स को कैरी कर सकती है और ये दस से ग्यारह स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर वेपन्स यानी तीन टन तक के वॉरहेड को ले जा सकती है।